नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे एश केस्नल चैनल जी आरवी इस्टडी में जैसा कि आप सभी रेलवे एलपी और टेकनेशियन की भरती परिच्छा में पास हो चुके हैं तो सबसे पहले आप सभी लोगों को बहुत-बहुत सुपकामना है तो आप सभी के के लिए हमारे चैनल ने एक नई सीरीज शुरू की है जिसमें हम आप सभी के लिए लेकर आये हैं रिजनिंग की क्लासेस यह रिजनिंग सीरीज आपके सभी वंडे एक्जाम जैसे एलपी एससी सीजील आईबी एससी जेई आरवी जेई यूपी ट्रिपल सीजेई तथा आ जैसा कि आप जानते हैं एलपी सीबी टी टू में रिजनिंग का वेटेज 25 कोस्चन का होता है आप सभी से प्रॉमिस करता हूं यदि आप हमारे सारे रिजनिंग वीडियो के साथ हमसे जूड़े रहेंगे तो आप 25 से में 25 कोस्चन करने में समर्थ होंगे तो यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और सेयर करना न भोलिए तो आएए दोस्तो हम सुरू करते हैं अपना पहला टापिक जिसका हर एक्जाम में कम से कम दो कोस्चन का वेटेज होता है तो हम अपना पहला चैप्टर सुरू करते हैं जिसका नाम है क्लॉक या घड़ी तो दोस्तो घड़ी से आप लोग पहले से पूरी तरह आवगत हैं अब हम आपको घड़ी के डिटेल में लेकर चलेंगे जो हमारे घड़ी के कोस्चन हमारे एक्जाम में आते हैं सबसे पहले हमें घड़ी बना लेते हैं जैसा कि दोस्तो हम जानते हैं हमारे घड़ी बारत से एक इसके बीच में हमारा यह पांच मिनट होते हैं और इसमें हमारा यह पांच छोटे-छोटे खानों में बटा होता है इसका मतलब हमारा क्या हुआ है घड़ी हमारी टोटल साथ छोटे-छोटे खानों में बटी होती है अब हम आपको बताएंगे मिनट स्पेस या मिनट दूरी मिनट की सुई जब एक खाने को पार करती है तो वह एक मिनट का समय लिगती है तथा जब वह 10 खाने को पार करती है तो वह 10 मिनट का समय लेती है इसी प्रकार घंटे की सुई 5 छोटे खाने को पार करती है तो वह 5 मिनट की दूरी तै करती है परन्तु उसके द्वारा लिया गया समय 60 मिनट का होता है यहाँ पर मिनट दूरी का मतलब सुईयों द्वारा चली गई दूरी से होता है अर्थात मिनट वाली सुईयं 60 मिनट में 60 मिनट की दूरी तै करती है तथा घंटे वाली सुईयं 60 मिनट में 5 मिनट की दूरी तै करती है तो दोस्तों जैसा कि हमको पता है किसी भी 1.4 तरफ हमारा टोटल 350 का और युद nehmen यहां 1.4 तरफ चक्कर लगा जाती है मतलब हमारी जो मिनट वाली स्विंग है वह साथ मिनट में कि टोटल तीन सो साथ डिग्री घूमती है कि जबकि घंटे वाली स्विंग साथ मिनट में सिर्फ 30 डिग्री घूमती है आए दोस्तों हम इसको एक फीगर की दोरा पूरी अच्छे तरह से समझते हैं सबसे पहले हमें घड़ी बनाते हैं इसे वाली हमारा यह घड़ी बना हुए कि इसमें हमने यह पता कर लिए कि हमारी मिनट वाली स्विंग साथ मिनट में 306 डिग्री घूमी है तो अगर हम यह देखें कि एक मिनट में कि मिनट वाली स्विंग कितना एंगल घूमेगी तो हम देख रहे हैं दोस्तों हमारा कि साथ मिनट में हमारा तीन सो साथ डिग्री घूम रही है तो एक मिनट में तुमें तो तो यह साथ मिनट में 30 डिग्री घूम रही है तो अगर हम एक मिनट के अंदर अगर निकालें तो एक मिनट के अंदर हमारी यह आधा डिगरी घुम रही है और दोस्तों हमारा टोटल जो हमने देखा कि एक पॉइंट के चारो तरफ तीन सो साथ डिगरी का कोड़ बन रहा है और हम जानते हैं कि हमारी घड़ी टोटल बारह बराबर हिस्सों में बटी होती है इस तरह अगर हम देखे जाए कि एक हिस्से में कितने एंगल का कोड़ बन रहा है तो अगर हमारी स्विंट टोटल बारह हिस्सों में बटी है और टोटल एंगल तीन सो साथ डिगरी का है तो एक हिस्से में कितना एंगल हुआ थिरी सिक्स्टी डिवाड़ेड बाइ टॉल यानि कि तीज दिगरी तो दोस्तों यहां से हम अपने तीन कंक्लूजन निकालते हैं जो कि हम नोट के रूप में लिखते हैं तो दोस्तों नोट नमबर वन मिनट की सुई एक मिनट में कितने डिगरी का कोड़ घुमती है दोस्तों अभी हमने ऊपर निकाला था कि मिनट की सुई एक मिनट में छे डिगरी का कोड़ घुम रही हैं तो हमारा ओगए नोट की स्ँई एक मिनट में छे डिगरी क्ज़ुकुमती हैं कि दूसरा कि दूसरा नोट दोस्तों हमारी जो घंटे वाली स्विए है कि यह हमारी एक मिनिट में कि आधा या हाफ डिग्री घुमती है और हमारा जो तीसरा नोट होगा कि किन ही दो लगातार अंको के बीच तीस डिग्री का कोड होता है तो दोस्तों अभी हमने इसार हमने जो यह तीननोट आप हमने नोट किये हैं ऑब इन तीननोट का हम कहां प्रका एक एक आमारे जांब में एक कोस्चं रहता अंगल निकालने का तो अब हम उस टॉपिक पर ले चलते हैं घड़ी पर कि कैसे हम इसकी मदद से बिना किसी फार्मूले का यूज की एंगल हम निकालेंगे तो सबसे पहले हम एक घड़ी बनाते हैं जिसमें हमारा एक बज़राओ मान लीजिए एक बज़े अगर आपकी घड़ी में एक अगर एक बज़ रहे हो तो हमारा घड़ी बनेगा कुछ से इस तरह से एक दो तो हमारी जो मिनट वाली सुई होगी वह बारे पर होगी यह बड़ी वाली सुई और जो हमारी छोटी वाली सुई होगी वह एक पर होगी तो दोस्तों अभी हमने सीखा है कि लगातार किनी दो अंकों के बीच हमारा कितना डिगिरी का कोड़ बनता है नोट नमबर 3 लगातार किनी दो अंकों के बीच 30 डिगिरी का कोड़ बनता है आ यहाँ पर हमारी जो minute और घंते की by χ demais वह लगातार दो अंको ressoगां पर हैं तो हमारा एंगल कितना बन गया इनके बीच यह एंगल थो हमारे यह एंगल बन गया डारेट hem निकाल दिय तीच दिएं यह तो simple question है यहाँ तो हमने आसानी से स्निकाल लिया तो अब हम आईए अब हम आपको एक इससे एडवास लेवल पर ले चलते हैं जैसे अब मान लीजे हमारी घड़ी में 4 बच कर 40 मिनट हो रहे हैं तो आईए अब हम आपको घड़ी में 4 बच कर 40 मिनट दिखाते हैं पहले हम कोस्टन नोट कर लेते हैं कि चार बजकर कि चालिस मिनट अब हमको यहां पर मिनट और घंटे की सुई के बीज में एंगल निकालना है तो सबसे पहला कम हमारा क्या होगा घड़ी है हमारा कम हो घड़ी बनाना तो हमने बना लिया घड़ी कोई बात नहीं बारे तीन छे नौ तो एक दो एक तो तीन चार पांट छे साथ आठ नौ दस एक ग्यारे बारे तो हमसे कितने बज़े और कितने मिनट पर पूछा है चार बज़कर चारिस मिनट पर इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों चालिस मिनट यानि कि हमारी जो मिनट वाली सुई होगी वह एक जेक्ट आठ पर होगी लेकिन हमारी जो घंटे वाली सुई होगी वह एक जेक्ट चार पर नहीं होगी क्योंकि अगर एक जेक्ट चार पर होती तो हमारी घंटे वाली सुई बारा पर होती यानि कि हमारी जो खंटे वाली सुई होगी वो यहां कहीं होगी तो दोस्तों अब हम यहां पर आपको दिखाएंगे कि इनके बीच एंगल कैसे निकालते हैं तो पहले सबसे पहले हमारा काम क्या है कि हम हमारी जो सुई हैं घंटे और मिनट की इनके बीच हमारी कितने टोटल कमप्लीट इस पेस आ रहे हैं जैसे 5-6, 6-7, 7-8 सबसे पहले हमारा काम क्या होगा हम यह काउंट करेंगा जैसे 5-6 हमारा एक हो गया 6-7 हमारा दूसरा हो गया 7-8 हमारा तीसरा हो गया यानि कि हमारे total complete कितने इस पे सार है तीन हमने अभी आपको बताया था पहले ही कि किनी दो लगातार अंको के बीच में कितने डिगरी का कोड बनता है तीस डिगरी का तो यानि हमारे यहां पे एक दो तीन यानि कि हमारा यह कितना एंगल हो गया 90-1 य dependence कि में 90 डिगरी का कोड तो डोस्तों हम ने देखा हमारा 90-1 का कोड हमने कहां सब कहां तक देखा 8 से लेकर 5 तक हमारा निकलके आ गया 90 डिगरी का कोड बट अब हमारा जो इफ्टर यह एंगल है अब को यह एंगल प्रेक्टिस में आपका आ जाएगा तो आप इस कॉश्चन को सिर्फ एक घड़ी बनाकर निकाल लेंगे मििन्टों में कुछ सेकंड़ों में ही निकाल लेंगे प्रेक्टिस करेंगे लेकिन लेकिन अब है तो है कि चार पार है कि साथ है कि तो दोस्तों जैसा कि आप यहां देख रहे हैं कि हमने पहले क्या किया चार बजा दिया घड़ी में एक्जेक्ट जब चार बजा दिया तो हमारी घंटे वाली सुई चार पर और मिनट वाली सुई बारा पर लेकिन हमारी घंटे वाली सुई है वो आगे हमारा थोड़ा सा बढ़ी है चार से इसका मतलब क्या है जो यह आगे बढ़ती है हमारी घंटे वाली सुई यह किस वज़े से बढ़ती है क्योंकि मिनिट वाली सुई हमारी क्या होती है आगे बढ़ती है जैसे जैसे मिनिट वाली सुई आगे बढ़ती है उसी की वज़त से हमारी जो घंटे वाली सुई है वह आगे बढ़ती है तो दैसे देखिए हो दोस्तों हमने अभी इसके पहले पढ़ा था कि एक मिनिट मे गंटे वाली सुई कितना घुमती है आधा डीरी और हमको कितना हमारा घड़ी घुमा है चालिस मिनट अगर हमारा चार बज़रा होता तो हमारा सुई चार पर होता लेकिन हमारी जो मिनट वाली सुई है वो चालिस मिनट घुम चुकी है तो इस चालिस मिनट की वज़े से जो घंटे वाली सुई है वो कितना घुमी होगी एक मिनट में आधा डिगरी घुम रही है तो चालिस मिनट में वन बाई टू इन्टू फॉर्टी यानि कितना होगी हमारा दोस्तों बीश डिगरी यानि कि इस चालिस मिनट की वज़े से हमारी घड़ी बीश डिगरी आगे घुम चुकी है यानि कि हमारा जो यह एंगल आया यहां से यहां तक फाइंड टूतल हमारी कितनी ही है 30 गूं कितनी गई है 20 यानि बचा कितना हमारा 10 हमने पहले निकाल लिया कि 8 से 5 तक हमारा कितना एंगल था टोटल एंगल हमारा कितना था 90 डिगरी प्लस जो इश्टरा हमारा आ रहा था हो कितना आ गया 10 डिगरी इस तरह हमारा कितना बन गया टोटल एंगल 100 डिगरी का तो चलिए दोस्तों इस कोस्टन को एक बार फिर से समझने की कोशिश करते हैं हमसे कह दिया कि 4 बच कर 40 मिनट 4 बच कर 40 मिनट में हमको कोई दिक्कत नहीं सबसे पहला कम हमारा होगा कि एक घड़ी बनाएंगे जिसमें 4 बच कर 40 मिनट पर कुछ लोग गलती क्या कर देते हैं चार बच कर 40 मिनट में जो घंटे वाली सुई होती है वह उसको सीधह लेजा के चार पर ले आते हैं लेकिन वह चार पर ना होके चार और पांच की बीच में कहीं पर होता है है तो सबसे पहले हम यह गलति नहीं कर दardenगे उसके बाद में हमारा काम होगा कि यह 20 Genau हमारी सुई है घंटे वाली सुई और मिनट वाल इस इनके बीच में कितने completeZZव हमारे आ रहे हैं जैसे यहां पर भीमारत पांच से 6 शे बनता है। थीन कम्प्लिटी स्प्पेस में हमारा 30 ड़़ लिव बना। कि अगर आपको यहां पर नहीं समझते हैं कि फीकर में तो आप 12 से कण्ड से यादा नहीं में बनाएंगे जिसमें हमारा जो हमारा चार बज रहा है तो उसको चार बज जाएंगे अब हम देखेंगे हमारी जो घंटे वाली सुई नीचे क्यों आई है घंटे वाली सुई हमारी नीचे इसलिए आई है क्योंकि मिनट वाली सुई हमारी 40 मिनट मूव की है अगर मिनट वाली सुई 40 मिनट मूव करेगी तो इसी वज़े से हमारी घंटे वाली सुई कहीं नीचे आजाएगी तो 40 मिनट की वज़े से हमारी घंटे वाली सुई मूव की हमको पता है कि एक मिनट में घंटे वाली सुई आधा डिगीरी घूमती है तो 40 मिनिट में कितने डिग्री घूमेगी 20 डिग्री जब 20 डिग्री वो घूम चुकी है बाकी कितना बचा हमारा टोटल हमारा 30 है 20 घूम चुकी है तो बचा कितना 10 इस 10 को हम अपने 90 में जोड़ देंगे हमारा टोटल एंगल निकल के आ जागा अब हम एक और कोश्चन लेते हैं उसको भी समझते हैं इसी मेथर्ट करेंगे कोश्चन नंबर टू यह हमारा कोश्चन नंबर बनता है जैसे कोई भी किट आप कोई भी टाइम ले लिजिए उसको आप इस मेथर्च लगा यह आपको ना फार्मूले की ज़रूत पड़ेगी ना किसी चीज यह रामबार इलाज है है घड़ी का जैसे हमने मान लिजिए ले लिया टाइम आठ बजकर बीस मिनट पर आठ बजकर एक घड़ी बनायेंगे घड़ी बनाया हमने ठीक है बारे तीन शे नौ एक तो तो तीन चार पांच शे साथ आठ नौ दस एक्यार है तो हमको आठ बच कर बीस मिनट बनाना है तो बीस मिनट मतलब यह हमारी जो मिनट वाली सुई होगी वह एकजेक्ट चार पर होगी लेकिन जो घंटी वाले सुई होगी वह आठ से थोड़ा ऊपर और नौ से नीचे कहीं ऐसी जगा होगी आपको अगर नहीं समझ में आ रहा तो आप एक बार खुद अगर अपनी घड़ी में आठ बच गर 20 मिनट पर देखेंगे तो हमारी जो घंटे वाली सुई एक चार से पांच दो पांच से छे तीन छे से साथ चार साथ से आठ मतलब कितने टोटल स्पेस आ गए चार हमको पता है एक स्पेस में कितने डिगरी कोड बनता है तीन तीस डिगरी का तो चार स्पेस में हमारा कितने डिगरी का कोड बन गया 120 डिगरी का अब हमको निकालन कि हमारी जो मिनट वाली सुई है वो कितना आगे बढ़ी है तो दोस्तों अभी हमने सीखा था कि एक मिनट की वज़े से हमारी सुई एक मिनट की वज़े से हमारी घंटे वाली सुई आधा डिगरी बढ़ती है अब हमको कितना मिनट आगे चले हैं 20 मिनट तो दोस्तो 20 मिनिट की वज़े से 10 डिगरी अब जब हमारे 10 डिगरी आगे बढ़ी है तो दोस्तो अब हमको यही तो चाहिए था कि कितना आगे बढ़ी है और यही हमारा निकल के रागे है 10 डिगरी यहां से यहां तक हमको एंगल पहले निकाल लिए थे 120 यह रहा और यहां स से पूछा है तो टोटल एंगल हम निकाल देंगे 120 प्लस 10 इक्वल टू 130 टिगरी का कोड़ बन गया यह तो होगे अगर आप एक्जाम में फर्मूले वगरा भूल जाते हैं तो यह आप आसानी से निकाल सकते हैं लेकिन मान लिजे एक और मेथर सीख लिजे जहां पर आपको एक फर्मूला याद करना पड़ेगा वो ट्रिक है एक तरह से समझे जो आपकी कोश्चन्स को आपको हमान ट्रिक ले लिजे एक ट्रिक है इस ट्रिक में हमारा क्या है एक फर्मूला होगा एम इस इकल टू टू बाई 11 एच वन इन्टू 30 प्लस माइनस एंगल तो जहां पर एम हमारा रिपर्जेंट करता है मिनट को एच हमारा रिपर्जेंट करता है आवर को हमारा रिपर्जेंट करता है एंगल को अब दोस्तों इस फर्मूले में जैसे हमारा पहला कोश्चन था चार बज कर 40 मिनट पर अब हम इस फर्मूले के द्वारा इस कोश्चन को लगाने की कोशिस करेंगे चार बज कर 40 मिनट वाला चालीस कि दो बटे ग्यार है कि एच वन हमारा कितना हो गया चार गुड़े तीस प्लस माइनस एंगल हमको यह एंगल निकालना है अब इसको हम क्या करेंगे पहले 40 को 2 से काटेंगे 20 और 20 इन्ट विलेवन हमारा जागा 220 इस इकोल टू 120 प्लस माइनस एंगल अब हमारा क्या होगे एंगल यहाँ पे निकल कर आ गया 220 माइनस 120 इकोल टू 100 अब देखिए दोस्तों उपर हमने बिना फर्मूले निकाला वहाँ पर भी हमारा कितना आया था दोस्तों यहाँ पर हमने फर्मूले से निकाला यहां भी हमारा आगया 100 यह आपके दो मेथड होते हैं अंगल निकालने के कि मैक्सिमम जगह पर आपको यह फर्मूला वाला बता देंगे लेकिन यह concept वाला नहीं बताएंगे अब कुछ जगह पर यह concept बताएंगे यह फर्मूला नहीं बताते हैं लेकिन हमने यहाँ पर आपको online प्रवाइड किया कि दोनों चीज़े एक साथ कि अगर आप एक्जाम में फर्मूला भूल जाएं तो ऐसा ना हो फर्मूला भूलने की वज़े से आप question छोड़ दे क्योंकि एक एक नंबर बहुत ही जरूरी होता है competitive exam में एक नंबर से रहेंक पर बन जाती है एक नंबर से रहेंक गिर जाती है एक ही नंबर से ओलदा कि कभी कभी साथ सेलेक्षं नहीं ले पाता है इसलिए हमको हर एक फार्मूलेस लगा दिया तो दोस्तों आज हम अपना कि क्लॉक का सेग्मेंट यहां पर खतम करते हैं और अगले वीडियो में हम आपको असिस्टेंट लोगों पाइलट एलपी और टेकनीशियन और एस आरार बी जेई इन सभी के को साथ में अगले वीडियो में मिलेंगे जहां पर जहां पर आप लोग को सारे कुंसिंट के साथ में हुआ आर्ici का और हमने इस्पीसली उत्तर प्रदिश के सारे एक्जाम्स के लिए पहलार लीइनें के इस सारे टॉपिक कबर करेंंगे उत्तर और अगर आपको किसी भी कोश्चन में कोई भी प्रॉबलम होती है तो आप हमको कमेंट करके वो कोश्चन सिंड करिए आपको अगले वीडियो में उस कोश्चन का सलूशन पूरी तरह से समझाया जाएगा और दिया जाएगा और अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगाओ तो हमारे इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना बिलकुल ना भोले और अपने दोस्तों से भी कहें और कुछ भी अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम फसता है तो आप हमसे डारेट कमेंट कर सुरू हमसे कांटेट कर सकते हैं आप हमको कमेंट करिए आपको हम तुरंत रिप्ल अगले दिन आपको वीडियो में उस कोश्चन का सलूशन जरूर देंगे थांक्स फर वाचिंग मैं वीडियो नमस्कार